सत्याग्रह एक्सप्रेस आनंद विहार टर्मिनल से जाने को तैयार है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इसको सजाया गया है। और इस ट्रेन की अगर हम बात करें तो ये आनंद विहार से रक्सौल जंक्शन के लिए जाती है। और इसमें जो डिस्टेंस तय की जाती है, अगर हम उसकी बात करें तो तकरीबन साढ़े नौ सौ किलोमीटर की डिस्टेंस है जिसको ये ट्रेन तय करती है। और इसका जो नाम रखा गया है सत्याग्रह एक्सप्रेस। सत्याग्रह आपने सुना होगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन, यानी जो महात्मा गांधी का हथियार था आज़ादी पाने के लिए या अंग्रेजों के खिलाफ जो हथियार था वो सत्याग्रह था। और सत्याग्रह एक्सप्रेस को आज हरी झंडी दिखाई जा रही है। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी और उनका परिवार इसको हरी झंडी दिखाएगा। मैं आपको बता दूं, आज़ादी की रेलगाड़ी के नाम से इस समय भारतीय रेलवे देश के अलग-अलग हिस्सों में आज़ादी के पचहत्तरवें साल के मौके पर इस तरीके के प्रोग्राम कर रही है। और यहाँ पर आइए हम यात्रियों से बात करते हैं जो यहाँ मौजूद हैं, इसमें सफ़र कर रहे हैं। और हमारे साथ एक यात्री हैं, उनसे हम बात करेंगे और पूछेंगे कि आखिरकार ये जो किया जा रहा है, यानी आज़ादी के पचहत्तर साल को जो याद किया जा रहा है, उसके बारे में उनकी क्या राय है। क्या नाम है आपका, आप कहाँ जा रहे हैं?
हाँ हमारा नाम ज़ैनब है हम शाहजहाँपुर जा रहे हैं शादी में।
शाहजहाँपुर जा रहे हैं। तो ये जो ट्रेन जब आप आए यहाँ पर सजी धजी ट्रेन आपको मिली, क्या कहेंगे?
वो देख बहुत खुश हो गए एक्साइटेड हो गए। हम वीडियो बना रहे सबको भेज रहे हैं अच्छा लग रहा है। हमें भी नहीं पता था इतनी डेकोरेटेड होगी या कुछ मतलब फेस्टिवल कुछ मतलब इनको कुछ कर रहे हैं हमें नहीं पता था इस बारे में। हमारे लिए तो सरप्राइज़ था।
अच्छा, ये आपके लिए आश्चर्य था, लेकिन एक और चीज़ बताइए, आज़ादी के पचहत्तर साल हो चुके हैं, सत्याग्रह एक्सप्रेस, महात्मा गांधी का वो हथियार जो अंग्रेजों को कहीं ना कहीं परास्त किया उसने, क्या कहेंगे सत्याग्रह को लेकर?
इसके बारे में।
अच्छा, सत्याग्रह एक्सप्रेस एक ऐसी ट्रेन है जो कहीं ना कहीं आज़ादी से जुड़ती है, इसका नाम रखा गया सत्याग्रह जी।
हाँ बहुत पुरानी ट्रेन है बहुत पुरानी ट्रेन है। हम बचपन में सफ़र करते थे इससे सत्याग्रह। पुरानी ट्रेन है सत्याग्रह। गोंडा जाते थे हम अपने बचपन में जब इससे जाते थे। अभी की थोड़ा सा नई है नए सफ़र करें नया डेकोरेट नया एक्सपीरियंस है और कुछ पता नहीं सकते हम। मेरा तो नया एक्सपीरियंस है।
तो यहाँ पर आप समझिए जो यात्री हैं उनको लग रहा है कि वाह अच्छा है, कुछ अच्छा हो रहा है, अलग हो रहा है, डिफरेंट हो रहा है। आइए कुछ और यात्रियों से यहाँ पर हम बात करते हैं और उनसे रिएक्शंस लेते हैं, प्रतिक्रिया लेते हैं कि आखिरकार ये जो आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है उनके बारे में क्या राय है। यहाँ पर हमारे साथ कुछ महिला रेल यात्री हैं, ये उनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
नीलम अग्रवाल।
आप कहाँ जा रहे हैं?
रक्सौल।
रक्सौल जा रहे हैं। कितना लंबा सफ़र है ये?
नौ सौ किलोमीटर।
नौ सौ, साढ़े नौ सौ के आसपास।
हम्म।
तो इसी ट्रेन से आप जाते हैं?
यस।
कैसा अनुभव है आपका?
अच्छा ही अनुभव तो अच्छा ही है डायरेक्ट है बस पेंट्री नहीं है।
पेंट्री नहीं है, यानी पेंट्री होनी चाहिए क्योंकि लंबी दूरी की ट्रेन है, इसमें पेंट्री नहीं है तो कहीं ना कहीं यात्रियों को परेशानी है। और आज जब आप आए यहाँ पर स्टेशन पर, अचानक लगा कि फूलों से सजी हुई ट्रेन मिली, क्या लगा आपको,
बहुत अच्छा लगा, बहुत ही सुंदर लगा। लगा चलो आज आए हम लोग, ये देखने मिला हमको अवसर।
क्या मौका है ये?
आज कुछ आज ही के दिन कुछ ये ट्रेन सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत हुई थी ना।
तो यहाँ पर आप समझिए, यात्रियों को जब सजी धजी ट्रेन मिली तो कहीं ना कहीं उनके लिए आश्चर्य की बात थी। अक्सर ये ट्रेन आती है, रोज आती है, रोज जाती है और इसका जो रंग रूप है वो ऐसा ही है, लेकिन आज फूलों से सजी हुई ट्रेन मिली। एक और यात्री हैं, आइए उनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
संगीता तुलसियान।
तो संगीता जी, जब आज आपने देखा सजी धजी ट्रेन, क्या लगा आपको?
बहुत अच्छा लगा बहुत देख के कुछ अजूबा सा लगा हमें अच्छा भी लगा कि आज ट्रेन हमें ये इस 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 तरीके से मिली हमें। और देख के बहुत अनुभव भी हुआ हुआ कि आज हम लोग ये ऐसी ट्रेन में सजी धजी ट्रेन में जाएँगे। दुल्हन की तरह ट्रेन सजी हुई है।
दुल्हन की तरह ट्रेन सजी हुई है। अच्छा, रेलवे के लिए कोई सुझाव है आपका कि जो सुविधाएं हैं उनको किस तरीके से बढ़ाया जाए या कोई कमी है?
हाँ देखिए एक तो ये चौबीस घंटे का सफ़र है रक्सौल का इसको थोड़ा चौबीस घंटे से कुछ कम किया जाए क्योंकि हम रक्सौल से साढ़े साढ़े आठ बजे नौ बजे ट्रेन चलती है यहाँ नौ दस बजे पहुँचती है दूसरे दिन। तो हमारे ये तो साढ़े नौ सौ किलोमीटर तो बहुत लंबा हो गया चौबीस घंटा तो बहुत ज़्यादा हो गया उसको कुछ कम किया जाए। प्लस दूसरा पेंट्री कार होना चाहिए इसमें जाकि हम लोग को खाने पीने की दिक्कत ना हो चाय पानी की सुविधा हो थोड़ी सी और कुछ टॉयलेट वगैरह भी क्लीन वगैरह होनी चाहिए ये सब चीज़ की ज़्यादा दिक्कत है इसमें और ज़्यादा कुछ नहीं।
तो यहाँ पर आप समझिए, यात्री सुविधाओं की कहीं ना कहीं कमी है। अगर रफ्तार की बात करें तो रफ्तार भी कम है, क्योंकि अगर 24 घंटे लगते हैं साढ़े नौ सौ किलोमीटर के लिए तो निश्चित तौर पर इसको सुधारा जाना चाहिए। एक और चीज़ जो कही जा रही है कि इसमें पेंट्री कार होनी चाहिए। पेंट्री कार यानी अगर हम बात करें कि इसमें खाने पीने की सुविधा होनी चाहिए। और साथ ही साथ एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, आज की अगर हम बात करते हैं तो ये आज़ादी के अमृत महोत्सव पर इस ट्रेन को स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के परिवार और उनके द्वारा हरी झंडी दिखाकर रवाना किया जा रहा है। इस तरीके के फंक्शन देश के अलग-अलग हिस्सों में किए जा रहे हैं। और यहाँ पर हम आपको बता दें, ये जो पूरी श्रृंखला चल रही है ये 23 तारीख को खत्म हो जाएगी। लेकिन एक बड़ा हम कह सकते हैं ये मौका है और यहाँ पर तमाम लोग हैं जो इस पर बात करना चाहते हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।